Sri Sai Pet World के नई वीडियो में दोस्तों मैं गुरदीप सिंह आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज मैं आपके लिए लेके आया हूं सबसे पहले तो lhasa apso का एक मेल पपी अपने घर की होम ब्रीडिंग का, एंड सेकेंडली जो मेन टॉपिक है वीडियो का वो बहुत इंटरेस्टिंग है। आ, मेरे को कमेंट आया था कि मुझे लगा कि उस कमेंट के ऊपर वीडियो बनाना चाहिए। मेरे को किसी ने पूछा है, मैं आपसे कमेंट शेयर करता हूं कि उनके पास 50-55 दिन का lhasa apso का बच्चा है, लेकिन उन्हें पता नहीं लग रहा कि उसको क्या डाइट दें और कैसे दें, क्या उसका शेड्यूल रखें। दिवाली के टाइम पे उन्होंने ये बच्चा बाई किया है। सबसे पहले तो मेरी गुजारिश है उन लोगों से जो लोग पपीज़ को सेल करते हैं। बिज़नेस ठीक है, आपको इससे पैसे मिल रहे हैं, मेरे को भी मिलते हैं, लेकिन आप सभी का और मेरा सबका ये फ़र्ज़ बनता है कि जब हम किसी को एक नया बेबी दे रहे हैं, उनके घर में एक नया फैमिली मेम्बर दे रहे हैं, उनको थोड़ी ना पता है कि डॉग को कैसे रखना है, पपी को कैसे रखना है। ये एक्सपीरियंस हमें है। क्यों? क्योंकि हम इस प्रोफेशन में हैं, हम काफ़ी सालों से डॉग्स को रख रहे हैं, पपीज़ को रख रहे हैं, हमारे पास बच्चे होते हैं, हमें ज़्यादा पता है। लेकिन जो फर्स्ट टाइम ओनर है उसे बेचारे को कुछ नहीं पता। तो पैसे का तो पता है हमें कि हाँ भी लेना है, तो क्या हमारा ये फ़र्ज़ नहीं है क्या कि हम उनको अच्छे से समझाएं? दे दिया है पपी, उसके बाद उनकी कॉल्स को अटेंड करें। ऐसा नहीं करना चाहिए कि हाँ भी पपी दे दिया है उसके बाद कि फ़ोन नहीं उठाना कि हाँ भी अपना काम निकल गया, ठीक है जी पपी ले लिया हमने। सो ये मेरी गुजारिश है कि आप उनको बाद में भी सपोर्ट कीजिए, उनको बताइए कि कैसे है। तो मेरा जवाब है उनके लिए कि 50-55 दिन का आपने पपी लिया, बहुत अच्छी बात है, मिल गया आपको जहाँ से भी मिला तो अच्छी बात है। मैं हालांकि मैंने देखा नहीं, मेरे को उन्होंने फ़ोटो नहीं सेंड किया, मेरे को यूट्यूब पे ही उन्होंने कमेंट किया था। तो सबसे पहले तो ये है जी उसको सेरेलैक देना है, ठीक है जी। डॉग्स का सेरेलैक भी आता है, अपना वाइब्रेक कंपनी का है, अच्छा है। तो लेकिन मैं जो रिकमेंड करता हूँ, हम यूज़ यूज़ करते हैं, या फिर ऐसे कहो कि जो मैं अपने पपीज़ को देता हूँ, मैं नेस्ले का जो सेरेलैक होता है मैं वो यूज़ करता हूँ, चाहे वो वीट फ्लेवर हो, चाहे वो एप्पल फ्लेवर हो, चाहे वो अपना राइस फ्लेवर हो, ठीक है जी। इन तीनों में से कोई भी हो, स्टेज वन, स्टेज वन का सेरेलैक हम वो देते हैं। दिन में आप वो दो बार दे सकते हो। एक पपी की डाइट जो है दिन में फोर टाइम्स is enough, यानी कि वो इनफैक्ट तो वो ज़्यादा ही है, फोर टाइम्स जो है वो थर्टी डेज़ के बच्चे के लिए या थर्टी फाइव डेज़ के बच्चे के लिए होता है। उसके बाद बच्चा एक्टिव हो जाता है, उसको आप थ्री टाइम्स डाइट दीजिए, दैट इज़ इनफ। सुबह छः बजे दे दीजिए, सात बजे दे दीजिए, क्योंकि इस टाइम पे पपीज़ उठ जाते हैं तो सबको उठा भी देते हैं, तो उस टाइम पे दे दीजिए। उसके बाद आप बारह बजे, एक बजे या दो बजे के आसपास आप उसको डाइट दीजिए, ठीक है जी। और उसके बाद जो है आप सात बजे या आठ बजे या छः बजे के बाद आपका जो भी टाइम आपको सूट करता है, अगर आप ऑफिस में हो तो ऑफिस से घर आके सबसे पहला काम उसको डाइट दीजिए। डाइट क्या देनी है? सेरेलैक गर्म पानी में, ठीक है जी, उसको ल्यूक वाटर में हल्का सा आप एक चमचा डालिए, दस मिनट के लिए उसको आप छोड़ दीजिए। दस मिनट में वो यानी कि ग्रेवी सी बन जाती है, तो तब आप उसको डिल्यूट हो जाता है पानी उसमें और सेरेलैक भी अच्छे से मिक्स हो जाता है, तो उसको मिक्स करके आप उसको दे सकते हो। ये दिन की जो स्टार्टिंग डाइट है आप इससे कर सकते हो। उसके बाद क्या है, पेडिग्री पप्पी बहुत ही अच्छा फूड है। इससे जो पपीज़ की जो टमी है वो ख़राब नहीं होती, लूज़ मोशंस नहीं लगते, या कह लो कि कुछ भी बहुत अच्छी, यानी कि कह लो कि ब्रांड है ये। लोग कहते हैं कि हाँ भी आप ये वाला यूज़ करो, वो वाला यूज़ करो, या pet शॉप्स वाले कहते हैं कि हाँ भी आप ये वाला ले लीजिए, वो वाला ले लीजिए। एक्चुअली में क्या होता है कि वो अपने मार्जिन के हिसाब से ज़्यादातर कह रहे होते हैं कि हाँ जी आप ये वाला यूज़ कीजिए। मेरे हिसाब से, या फिर से मैं कहूँगा कि जो मैं यूज़ करता हूँ पेडिग्री या रॉयल कैनाइन, ये दो ब्रांड ही हैं, इन दोनों को ही मैं यूज़ करता हूँ, ठीक है जी। पेडिग्री प्रो पपी बहुत अच्छी डाइट है, बहुत अच्छी फूड है। Royal Canin starter, mini starter specially उन लोग, उन बच्चों के लिए जो छोटी ब्रीड के हैं, just like Lhasa Apso, Shih Tzu, Chihuahua, इनके लिए गर्म होती है ये डाइट। ये बहुत कम डालनी है, एक चम्मच दो चम्मच बहुत है, ठीक है जी। पेडिग्री पप्पी मैं फिर से मैं ज़्यादातर वो यूज़ करता हूँ, बहुत अच्छी है, मेरे पास उसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं। रॉयल कैनाइन भी बहुत अच्छी है, तो बट ये है कि पेडिग्री पप्पी थोड़ी सी अफोर्डेबल है, लेकिन पेडिग्री पप्पी जो है उससे मेरे को कभी ये नहीं हुआ कि यार इसके रिज़ल्ट में कभी कोई गड़बड़ हुई। तो मैं स्ट्रांगली रिकमेंड करूँगा पेडिग्री पप्पी को, आप वो फूड लीजिए, सस्ता है, बढ़िया है, बात पैसों की नहीं है कि हाँ भी ज़्यादा है या कम है। जो बंदा पच्चीस तीस हज़ार पचास हज़ार का डॉग ले सकता है, पपी ले सकता है, उसके लिए दो हज़ार की फीड या हज़ार रुपये की फीड कोई मायने नहीं रखती। बट मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ कि मेरे मेरे साथ इसका एक्सपीरियंस बहुत अच्छा है। तो उसके बाद आप दोपहर को आप उसको वो डाइल्यूट करके सेम चीज़ पानी में, गर्म पानी में डालिए उसको, ठीक है जी। तो वो उसको जो अपना फीड है उसको फिर आप मैश कर दीजिए। या फिर एक और बहुत अच्छा तरीका है, ये भी मैं यूज़ करता हूँ। मैं अपने हर एक यानी कि जब भी हमारे पास पपीज़ तैयार होते हैं हम उनको ऐसे ही डाइट देते हैं। वो तरीका है, हम ब्लेंडर में इसको फूड को जो है ये पेडिग्री को या रॉयल कैनाइन को, समटाइम्स हम Royal Canin and Pedigree mix भी कर देते हैं, दोनों को ब्लेंड कर लेते हैं, तो वो उसको बिल्कुल यानी कि कह लो कि चूरा बना लेते हैं उसका, ठीक है जी। अब जब चूरा बन गया तो वो पानी में डिल्यूट करना बड़ा इजी हो जाता है जी। तो उसको डिल्यूट कीजिए और वो अपने पपी को दीजिए, दोपहर को दीजिए, उसके बाद शाम को जो देना है तब भी आप यही डाइट दीजिए। एक बार आपको लगता है कि हाँ अभी चार बजे या पाँच बजे आप दही जो है, कर्ड जो है, फ्रेश दही आप उसको दे सकते हो, उसमें भी गर्म पानी मिला के। ध्यान रखना दही जो है वो ठंडा ना हो, ऐसा ना हो कि फ्रिज में से निकाला और आपने अपने पपी को दे दिया, उसको ज़ुकाम लग जाएगा, उसके गले में दिक्कत आ सकती है, खराश हो सकती है। तो ये काम नहीं करना हमने। सुबह की पहली डाइट भी दही ना दो, रात को जो आखिरी डाइट है वो भी आप दही ना दो, ठीक है जी। और रात की डाइट मैंने आपको बताई दी है कि आप पेडिग्री दे सकते हो। इसी पेडिग्री में आप सेरेलैक मिक्स भी कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि एक चम्मच दही भी डालना है तो आप वो भी डाल सकते हो। ये बिल्कुल परफेक्ट डाइट है, आपके बेबी का कभी भी स्टमक लूज़ नहीं होगा, कोई इशू नहीं है। पचास पचपन डेज़ का पपी जिसका है उसको तो ऑलरेडी वैक्सीनेशन हो चुकी है, तो कोई इशू ही नहीं है। अगर आपको लगता है कि वो उसका स्टूल पतला हो रहा है तो फटाफट अपने डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए। मेरे हिसाब से वो सबसे पहले वो डीवॉर्मिंग करेगा। डीवॉर्मिंग नहीं हो रही होती तो भी ये सिम्टम होता है कि सबसे पहले जो स्टूल जो है वो वैन पतला हो जाता है। तो अब चलते हैं इसकी बाद की स्टेज, जब बच्चा हो गया दो महीने का या ढाई महीने का, तब हम रिकमेंड करते हैं। पहली बात तो ये, घर का खाना जो है मैं रिकमेंड नहीं करता कि हाँ भी घर का जो आप चपातीज़ है वो डॉग को दीजिए। डॉग फूड जो बना हुआ है वो दीजिए ना आप। हाँ, कई बार लोग मेरे से क्वेश्चन करते हैं कि सर हम तो वेजिटेरियन है तो हम डॉग को कैसे पालें। तो वेज फूड्स भी जो हैं वो मार्केट में अवेलेबल है, कोई ऐसी बात नहीं, आप एक बार बात कीजिए। जो ये फूड बना होता है इनका, जो फीड बनी होती है, उसमें कौन सा हमें चिकन या मटन नज़र आ रहा होता है, वो तो एक राउंड राउंड से यानी कि उनकी शेप्स होती हैं, उसमें हमें मेरे ख्याल में किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए कौन सा नज़र आ रहा है। बट फिर भी कोई बंदा कहता है कि हाँ भी हम स्ट्रिक्टली हम बिल्कुल भी यानी कि इस चीज़ को यूज़ ही नहीं करते, हम नहीं चाहते कि हमारे घर में ऐसा कुछ आए, तो आपके लिए जो वेज फूड है वो आप ले सकते हो, आप आराम से अपने बच्चे को खिला सकते हो, कोई इशू नहीं है कि हाँ भी आप साल भर उसको दे रहे हो, कोई इशू नहीं है। दूध जो है वो डॉग को नहीं देते, ये मैं नहीं, आपको और भी बहुत सारे लोगों ने यानी कि और वीडियोस में लोगों ने सबने बताया हुआ है कि दूध हम पपीज़ को नहीं देते, उनके स्टमक में इशू आ जाता है। दूध से बनी हुई कोई भी चीज़, दही दो, पनीर शुरू कर सकते हो आप, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, ये सब चीज़ें आप दे सकते हो। डेयरी प्रोडक्ट्स से थोड़ा सा आप कोशिश करना कि उसको अवॉइड करें। तो ये सब है जी।
दीजिए। और उम्मीद है आपका बच्चा जिन्होंने ये कमेंट किया था उनको ये आंसर जो है उनके सवाल का मिल गया होगा। और आगे भी आप चाहते हैं कि किसी और टॉपिक के ऊपर मैं वीडियो बनाऊं तो आप मेरे को कमेंट कीजिए, मैं ऐसे ही नई नई वीडियोस, नई नई इन्फॉर्मेशन आपके लिए लाता रहूँगा। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। आपके एक सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है कि हमें लगता है कि हाँ भी लोग हमें सुन रहे हैं, हमें देख रहे हैं। हालांकि व्यूज़ है ही है, बहुत अच्छे हैं और thank you उसके लिए। और मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। आपको लगता है कि किसी टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाऊं मैं, तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में सजेस्ट कर सकते हैं। जय हिंद।